नाइस तो बताव एड़ा क्या परिशानिया सरो जिनकी में माल के कमी है ये खुड़ी खाना है सर आकरी ने पूछा तो बता दिये का दिक्कत है तो साले सारीरिक दिक्कत पूछा था गुप्ताम की दिक्कत नहीं अच्छा माफ कर दिये डाक्टर साहब जादा बक्चूदी ना किया करो हमारी क्लिनिक में आके अब बताव का दिक्कत है तो सर कमजोरी कमजोरी फील होता है कमजोरी अच्छा खाना पीना होता है तुम्हारा टाइप पे सर रात में एक बार और सो के उठने के बाद एक बार रात में एक बार तो दिन में क्या करते हो मंजीरा बजाते हो का सर खाना खाने के बाद नीद आने लगता है और नहीं पता हाथ फिसल जाता है नीचे हाथ फिसल जाता है नीचे इसका क्या मतलब है तो सर दिन के उजाले में कभी कभी हाथ ऊपर नीचे हो जाता है नीचे ऊपर तुम हाथ जाता चलाते हैं उसलिए तुम्हारा सुखा बनन हो गया है ऐसा मत किया गरो समझे सर बस आप इलाज बता दीजे इस भूग मर्या और पतलेपन का ना ही कोई जीअप पट रही है ना कोई आस बचा है बच उटकारा चाहिए सर जीअप चाहिए और अपर तुमको हाथ चलाने से फुरसत मिले तब तो कुछ उद्धार होगा सरीर का गवाद इंसान सर आप जो बोलेगे वो ही मानेंगे सर इलाज बता दीजे लो इतना कौन ही लाता है भई अपने हालत के जिम्मेदार तुम खुद हो तुम्हें जरा से भी समझदारी नहीं है कि हिलाने नहीं चाहिए इतना जादा दीजे जिनके में कुछ कर पाएं ना पाएं का पता का होगा बस इससे चुटका रहा दिला देखो बुद्धी आई गई ना बेटा तो मेरी बात धिहान से सुनना अगर अगेला पन तुमको सता है न उत्ता टाइम किसी के साथ रहो या फिर मुझा कॉल कर लिया करो अखेल अगरी भी आता है तुम पे तुदूर हो जाएगा इस हालत में अभी तुम अपने ध्यान दिया करो खाना पीना टाइट रखो और इम्यूनिटी स्ट्रोंगर अगरी सर मैं भी हतास हो गया उस हाथी सफाइस है अरे बेटा कोई बात नहीं हथियार का प्रयोग ना जवानी किते अच्छे हैं डॉक्तर कितना भर्रा विचाट कर देता है और अगर तुमको मन भी करता है तो कॉल कर दिया कर मेरे को फट्षान बटाइगा जाएगा जी सर थैंक यू हैरवानी आपके क्या होगा नौजवानों का हाथ का कान चला-चला कि इन लोग अपने जवानी बर को अब मुठोनी मारोंगा अब खाना पिना कहूंगा गल्फरेंड पड़े यू ह।